StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable. History of India's language politics. Welcome to StudyIQ IAS. मेरा नाम है आदेश सिंह। हिंदी है हम वतन है हिंदुस्तान हमारा, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। दोस्तों, 1905 में मोहम्मद इकबाल द्वारा लिखे इस तराने हिंद को तो आप पहचान ही गए होंगे। शायद ही हम में से कोई ऐसा हो जिसकी स्कूल की यादों में ये गीत शुमार ना हो। जब इकबाल साहब ने ये गीत लिखा था तब ये उनकी सोच की मासूमियत ही रही होगी जिसमें उन्होंने हिंदुस्तान के रहने वाले तमाम लोगों को हिंदी भाषा से जोड़ दिया। वैसे ही जैसे फ्रांस में रहने वाले लोग फ्रेंच कहलाते हैं, जर्मनी में रहने वाले जर्मन, और इसी तरह अन्य यूरोपीय देश और उसमें रहने वाले लोग जो भाषा के आधार पर ही अलग-अलग देशों के रूप में बंटे हुए हैं। हालांकि वक्त के साथ इसमें भी काफी बदलाव आए हैं। अगर हम वेस्टर्न वर्ल्ड की पॉलिटिकल फिलॉसफी का आधार कही जाने वाली निकोलो मैकियावेली की थियरी पर ध्यान दें तो हम पाएंगे कि उसमें लैंग्वेज नेशन स्टेट को डिफाइन करने के लिए एक कॉर्नरस्टोन है। लेकिन ये वन लैंग्वेज वन नेशन का सिद्धांत भारत जैसे देश के लिए इस्तेमाल हो पाना नामुमकिन सा है, जहां की लिंगुअल डाइवर्सिटी की वजह से इसके बारे में कहा जाता है कि यहां कोस कोस पर बदले पानी और चार कोस पर वाणी, क्योंकि यहां सौ से अधिक भाषाएं बोली जाती हैं। तो ऐसे में समूचे देश के लिए एक भाषा का निर्धारण करना अति विषम है और इसी विषमता की वजह से शुरू से ही ये इंडिपेंडेंट इंडिया की पॉलिटिक्स का एक ज्वलनशील मुद्दा रहा है। तो दोस्तों, आइए आज हम भारत की लैंग्वेज पॉलिटिक्स का इतिहास जरा करीब से जानते हैं। Discussion on language in the Constituent Assembly. Historian Ramchandra Guha के अनुसार भारत की आजादी के दौरान हमारी कंस्टिट्यूएंट असेंबली में डिस्कस किए गए मुद्दों में सबसे ज्यादा डिबेटेबल और डिस्प्यूटेबल मुद्दा था कि कौन सी भाषा भारत की राष्ट्रभाषा चुनी जाए। इससे पहले 1925 में यंग इंडिया में लिखे एक लेख में महात्मा गांधी हिंदी और उर्दू के मेल से जन्मी हिंदुस्तानी भाषा को अपना समर्थन दे चुके थे। उनका कहना था कि भारत को एकजुट रखने के लिए एक कॉमन लैंग्वेज होना बहुत जरूरी है, जो दूसरी वर्नैक्युलर लैंग्वेजेस की जगह नहीं बल्कि उनके साथ भारत के अलग-अलग सूबों को एक डोर में बांध कर रखने का काम करेगी, और ऐसा करने की सारी काबिलियत वो हिंदुस्तानी भाषा में देखते थे। हिंदुस्तानी भाषा को लेकर कुछ इसी तरह के विचार देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी के भी थे। इसीलिए जब कंस्टिट्यूएंट असेंबली में national language की डिबेट शुरू हुई तो हिंदुस्तानी या हिंदी दो भाषाओं के बीच विचार किया जा रहा था।
लेकिन इसी बीच इंडिया का पार्टीशन हो जाने से हिंदुस्तानी भाषा, जिसमें उर्दू की झलक साफ दिखाई देती थी, उसका विरोध शुरू हो गया और हिंदुस्तानी के विकल्प को ड्रॉप कर दिया गया। वहीं इस डिबेट के आगे बढ़ने पर संविधान सभा भी दो ग्रुप्स में बंट गई, जिनमें मुख्य तौर पर आर वी धुलेकर, जो कि उत्तर प्रदेश के एक रिनाउंड फ्रीडम फाइटर थे, उनका ओपिनियन था कि हिंदी को ही भारत की नेशनल और official language घोषित किया जाना चाहिए। लेकिन इसके विरोध में भारत के अन्य भाषीय क्षेत्रों यानी लिंगुअल रीजन से आने वाले कंस्टिट्यूएंट असेंबली के रिप्रेजेंटेटिव्स ने एक साथ अपने स्वर तेज किए, जिनमें कंस्टिट्यूएंट असेंबली में मद्रास को रिप्रेजेंट करने वाले टी ए रामलिंगम चेट्टियार प्रमुख थे। इनका कहना था कि भारत में ऐसी बहुत सी भाषाएं हैं जैसे तमिल, उड़िया, बंगाली, मलयालम इत्यादि, जिनका इतिहास हिंदी से बहुत ज्यादा पुराना है और साहित्य हिंदी से बहुत ज्यादा समृद्ध है। ऐसी स्थिति में महज हिंदी बोलने वालों की संख्या बल को देखकर यदि इसे भारत की national language चुना गया तो अन्य लैंग्वेजेस और उनके नेटिव स्पीकर्स के साथ बहुत बड़ा अन्याय होगा। राष्ट्रीय भाषा के इस मुद्दे को गरमाते देख कंस्टिट्यूएंट असेंबली ने के एम मुंशी और गोपालस्वामी अयंगर द्वारा प्रस्तावित मुंशी अयंगर फॉर्मूले को अपनी सहमति दे दी और भारतीय संविधान के आर्टिकल 343 का निर्माण हुआ। इसके अनुसार देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखी जाने वाली हिंदी भाषा को भारत की official language घोषित किया गया। साथ ही संविधान के लागू होने के बाद से 15 साल तक इंग्लिश को ही सभी ऑफिशियल पर्पसेस के लिए कंटिन्यू रखने का फैसला किया गया, ताकि नॉन हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स का इंग्लिश से हिंदी में स्मूथ ट्रांजिशन इंश्योर किया जा सके। ऐसा इसलिए भी किया गया क्योंकि वर्षों तक ब्रिटिश सरकार के अधीन राजकीय संवाद की भाषा इंग्लिश ही रही थी, जिस वजह से नॉन हिंदी स्पीकिंग रीजन्स के लोग हिंदी के बजाय इंग्लिश से ज्यादा कंफर्टेबल थे। साथ ही देश की प्रमुख भाषाओं को उचित सम्मान देने की दृष्टि से कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के एट्थ शेड्यूल में हिंदी को मिलाकर चौदह ऑफिशियल लैंग्वेजेस को भी ऐड कर लिया गया, जिनकी संख्या समय के साथ बढ़ते बढ़ते बाईस हो चुकी है। लेकिन दोस्तों, देश की national language तय करना ही एक अकेला मुद्दा नहीं था, बल्कि ये तो लिंगुअल डिस्प्यूट्स की बस एक शुरुआत थी। इसी क्रम में अगला बड़ा मुद्दा बनता है लिंग्विस्टिक बेसिस पर स्टेट्स रीऑर्गेनाइजेशन का। आइए अब उसकी चर्चा करते हैं। Reorganisation of states on linguistic basis. जब भारतीय संविधान में national language के मुद्दे को सुलझाने के प्रयास चल रहे थे, तो इसी पृष्ठभूमि में जून 1948 में कंस्टिट्यूएंट असेंबली के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा लिंग्विस्टिक प्रोविंसेस कमीशन या धर कमीशन का गठन किया गया, जिसका काम था इस बात की विवेचना यानी एनालाइज करना कि क्या इंडिपेंडेंट इंडिया में भाषा के आधार पर स्टेट्स का रीऑर्गेनाइजेशन किया जाना चाहिए, जिस पर इस कमेटी का कहना था कि भारत जिन विभाजनकारी मानसिकता यानी डिविजनरी माइंडसेट और आर्थिक विकलता यानी इकोनॉमिक डेप्रिवेशन के हालातों में आजाद हुआ है, उसमें लिंग्विस्टिक बेसिस पर स्टेट्स का डिवीजन एक सही फैसला नहीं होगा।
क्योंकि ये विभाजनकारी यानी डिविजनरी सोच को और बढ़ावा दे सकता है। इसके बाद धर कमेटी की इस रिपोर्ट को स्टडी करने के लिए जेवीपी कमेटी का गठन किया गया, जिसके सदस्य जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया थे। इस कमेटी द्वारा अप्रैल 1949 में सबमिट की गई रिपोर्ट में धर कमेटी की रिकमेंडेशंस पर अपनी मोहर लगा दी। साथ ही इस कमेटी ने अपनी तरफ से एक टिप्पणी भी की, जिसमें कहा गया कि ये बात सही है कि लिंग्विस्टिक बेसिस पर स्टेट्स के डिवीजन की मांग बड़े जोर शोर से उठाई जा रही है और इंडिया जैसे डेमोक्रेटिक देश में सिटीजन्स की मांगों का सम्मान किया जाना चाहिए, लेकिन फिर भी ऐसा करना अभी राष्ट्र के हित में सही नहीं होगा। लेकिन इसके बाद भी इस मुद्दे को लेकर कंस्टिट्यूएंट असेंबली और यहां तक कि कांग्रेस पार्टी भी बंटी हुई दिखाई दे रही थी, जहां एक ओर डॉक्टर बी आर अंबेडकर की मांग थी कि मराठी भाषी रीजन को अलग कर बॉम्बे कैपिटल के साथ एक अलग स्टेट बनाया जाना चाहिए, वहीं गुजरात से आने वाले कांग्रेस के सीनियर लीडर के एम मुंशी बॉम्बे को गुजरात से अलग किए जाने के सख्त खिलाफ थे। 1952 आते आते मद्रास स्टेट से अलग एक तेलुगु मेजॉरिटेरियन स्टेट बनाए जाने की मांग भी जोर पकड़ चुकी थी। लेकिन इसी बीच तेलुगु मेजॉरिटी स्टेट की डिमांड को लेकर चल रहे आंदोलन में कांग्रेस पार्टी के ही एक एक्टिविस्ट पोट्टी श्रीरामुलु की आमरण अनशन करते हुए 15 दिसंबर 1952 को मृत्यु हो गई और ये ही वो ऐतिहासिक मोड़ था जिसने भारत की लिंगुअल पॉलिटिक्स को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। पोट्टी श्रीरामुलु जी की मृत्यु की वजह से आंदोलन उग्र हो चला था और ऐसे में लोगों का रोष शांत करने के लिए आनन फानन में 1953 में तेलुगु मेजॉरिटी आंध्र स्टेट बना दिया गया। लेकिन ये तो बस एक शुरुआत थी। सेंट्रल गवर्नमेंट के इस फैसले के बाद पूरे देश के लिंग्विस्टिक ग्रुप्स सेपरेट स्टेटहुड की अपनी मांग को लेकर उग्र हो गए। इस मामले को अपने हाथ से निकलता देख सेंट्रल गवर्नमेंट को कुछ नया करने की जरूरत थी और ऐसे में गठन हुआ स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन का। 1953 में जस्टिस फजल अली, के एम पानिकर और एच एन कुंजरू को मिलाकर बने इस कमीशन ने सितंबर 1955 में अपनी रिकमेंडेशंस सेंट्रल गवर्नमेंट के सामने रख दी और इसमें मोटे तौर पर कुछ कंडीशंस को फॉलो करते हुए लिंग्विस्टिक बेसिस पर स्टेट्स के रीऑर्गेनाइजेशन पर मोहर लगा दी। साथ ही कमीशन का यह भी साफ कहना था कि इस रीऑर्गेनाइजेशन में भी एक बैलेंस्ड अप्रोच को अपनाए जाने की जरूरत है और इन्हीं रिकमेंडेशंस के आधार पर सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956 पास किया गया, जिसके बाद इंडिया में स्टेट्स का मास स्केल रीऑर्गेनाइजेशन शुरू हो गया। State reorganisation act 1956 and aftermath. 1956 के इस एक्ट के आधार पर 1948 में हुए स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन के ए बी सी डी पैटर्न को समाप्त कर दिया गया, इसकी जगह अब लैंग्वेज और एडमिनिस्ट्रेटिव ईज के आधार पर स्टेट्स की बाउंड्रीज निर्धारित की जाने लगी। लेकिन यहाँ से चीजें संभलने की जगह और बिगड़ने लगी, क्योंकि अब एक तरह का पैंडोराज बॉक्स खुल चुका था। इसी के साथ आने वाले सालों में लैंग्वेज के आधार पर स्टेट्स के डिवीजन की मांग उग्र होती चली गई और इसके बाद की भारतीय राजनीति में लैंग्वेज एक प्रबल मुद्दा बनकर उभरा, जो आज तक चलता आ रहा है। हालाँकि स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन ने बॉम्बे स्टेट के डिवीजन को रेकमेंड नहीं किया था, लेकिन स्थिति ऐसी बन चुकी थी कि गुजराती स्पीकिंग पॉपुलेशन और मराठी स्पीकिंग पॉपुलेशन के बीच दो अलग-अलग राज्यों की मांग को लेकर राइट्स शुरू हो गए और फाइनली इन राइट्स को शांत करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट को 1960 में गुजरात और महाराष्ट्र को विभाजित करने के लिए विवश होना पड़ा। वहीं दूसरी ओर इसी तरह का एक आंदोलन भारत के पंजाब सूबे में भी चल रहा था, जहाँ हिंदी मेजॉरिटेरियन रीजन से अलग होकर पंजाबी स्पीकिंग पॉपुलेशन के लिए एक अलग स्टेट की मांग के लिए चलाया जा रहा आंदोलन वायलेंट हो चुका था, जिसकी वजह से 1966 में पंजाब और हरियाणा के रूप में दो अलग-अलग स्टेट्स बनाए गए। लेकिन दोस्तों, इस दौरान कई सारी घटनाएँ एक साथ घटित हो रही थी। जैसा कि हमने पहले भी बताया कि संविधान के लागू होने के बाद से 15 साल तक यानी 1965 तक इंग्लिश को सभी ऑफिशियल पर्पसेस के लिए कंटिन्यू रखने का फैसला लिया गया था। जैसे जैसे इस क्लॉज के टर्मिनेशन की डेट पास आ रही थी, नॉन हिंदी स्पीकिंग रीजन्स में हिंदी के इंपोजिशन का डर बढ़ता जा रहा था। Fear of imposition of Hindi. January 1958 में सबसे पहले मद्रास गवर्नमेंट ने यह सजेशन दिया कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में एक प्रोविजन बनाया जाना चाहिए, और वो ये कि official language इंग्लिश को हिंदी से रिप्लेस करने से पहले नॉन हिंदी स्पीकिंग स्टेट से सहमति ली जानी अनिवार्य होगी। इसके बाद बंगाल और असम से भी ऐसे ही सुर उठने लगे। इसी बीच दोनों ही राज्यों ने अपनी लोकल लैंग्वेज को स्टेट official language का दर्जा भी प्रदान कर दिया था। इस रिएक्शनरी एजिटेशन और फियर ऑफ इंपोजिशन को सबसाइड करने के लिए ultimately prime minister Pandit Jawaharlal Nehru ने जनवरी 1958 में हुए कांग्रेस के गुवाहाटी सेशन में कहा, I am all in favour of study of English being continued and even made more widespread, but confess that I do not understand how we can lay down for the future that English should be our all India language. In any event, I see no reason why we should hustle any decision or fix strict time limits in a matter of this kind. इसी तरह सितंबर 1959 में पंडित नेहरू ने साफ लफ्जों में यह वादा किया कि जब तक नॉन हिंदी स्पीकिंग रीजन्स के लोग हिंदी के समर्थन में अपनी राय नहीं बनाएँगे, इंग्लिश एक लिंकिंग official language के तौर पर इस्तेमाल की जाती रहेगी। लेकिन इसके बाद भी सभी कयासों और डर की सुगबुगाहट पर पूर्ण विराम लगाने के उद्देश्य से मई 1963 में पार्लियामेंट ने ऑफिशियल लैंग्वेजेस बिल पास कर दिया।
इस बिल में लैंग्वेज को लेकर ऑफिशियल इंटर स्टेट ट्रांजैक्शंस के सिलसिले में डिटेल में रूल्स बनाए गए थे, पर इसका मेन प्रोविजन था कि हिंदी के साथ साथ सभी ऑफिशियल ट्रांजैक्शंस में इंग्लिश का यूज कंटिन्यू रखा जाएगा। लेकिन पहले की तरह इस बार इसके लिए कोई टाइम बाउंड टर्मिनेशन डेट तय नहीं की गई थी। फिर भी यह बिल उस समय फैली फियर मंगरिंग को एड्रेस कर पाने में अक्षम साबित हुआ। नॉन हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स के लोग अभी भी इस बिल से संतुष्ट नहीं थे। इनमें से अपने इस असंतोष को जाहिर करने में सबसे ज्यादा मुखर मद्रास की डीएम की गवर्नमेंट थी, जिसका मानना था कि ये बिल नॉन हिंदी स्पीकर्स को अपने ही देश में सेकेंड ग्रेड सिटीजन बना देगा। इसीलिए उसके द्वारा मद्रास में फिर से आंदोलन तेज कर दिए गए। मद्रास की देखा देखी बंगाल, मैसूर और केरला भी इस आंदोलन में कूद पड़े। इन स्टेट्स में जगह जगह इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का वो हिस्सा जलाया गया जिसमें लैंग्वेज से रिलेटेड क्लॉज और आर्टिकल्स मौजूद थे। बंगाल में hindi language की फिल्म्स की स्क्रीनिंग तक पर रोक लगा दी गई। लेकिन इस बार इस एजिटेशन का एक counter agitation Hindi speaking region में भी देखने को मिला, जहां यह मांग उठने लगी कि अब बिना किसी देरी के हिंदी को राष्ट्रभाषा का दर्जा दिया जाना चाहिए। और यहां से राइट्स और वायलेशन एजिटेशन का एक दौर सा शुरू हुआ, जिसमें पब्लिक प्रॉपर्टी को भी भारी नुकसान पहुंचाया गया। लेकिन जल्दी ही इस स्थिति को संभालने के लिए सरकार द्वारा ठोस कदम उठाए गए। आइए जानते हैं वो क्या थे। Shastri assurance and official language act. माहौल को बिगड़ता देख उस समय के लोकप्रिय प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने इस मसले की बागडोर खुद अपने हाथों में संभाली और नॉन हिंदी स्पीकिंग रीजन्स को यह आश्वासन दिया कि इंग्लिश का प्रयोग official language के तौर पर किया जाता रहेगा और भविष्य में इसे बदलने का कोई भी फैसला नॉन हिंदी स्पीकिंग रीजन्स को कॉन्फिडेंस में लिए बिना नहीं लिया जाएगा। साथ ही अपने इस अश्योरेंस को लीगल बैकिंग देने के लिए official language एक्ट को 1967 में अमेंड भी कर दिया गया, ताकि नॉन हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स को संतुष्ट किया जा सके। लेकिन इन प्रयासों के बाद भी भारतीय राजनीति में भाषा एक ऐसा मुद्दा रहा है जो हमेशा गरमाया ही रहा और बहुत बार इसकी वजह से हमारे अपने नागरिकों के बीच भी नफरत की दीवार खड़ी होती रही। फिर वो महाराष्ट्र के मराठी मानुष का मुद्दा हो या फिर नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में बंगाली स्पीकिंग पॉपुलेशन के अगेंस्ट चल रहे लोकल एजिटेशन या मूवीज का नॉर्थ वर्सेस साउथ को लेकर डिबेट, भाषा को लेकर विवादों का सिलसिला चलता ही रहा। कंक्लूजन। लेकिन क्या ये विवाद सही हैं? खासतौर पर उस देश के लिए जहां Bangla writer and poet Rabindranath Tagore को भी पूजा जाता है और ब्रिज भाषा की पोएटेस मीराबाई को भी, जहां संगम लिटरेचर का भी उतना ही सम्मान है जितना संस्कृत वैदिक लिटरेचर का। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि किसी व्यक्ति की मातृभाषा या प्राइमरी लैंग्वेज को उसकी मातृभाषा या मदर टंग ही क्यों कहा जाता है?
ऐसा इसलिए क्योंकि जिस तरह एक नवजात शिशु का सबसे पहला स्पर्श उसकी मां से होता है और उसे जन्म देने वाली मां की पहचान उसके साथ हमेशा के लिए जुड़ जाती है, वैसे ही एक व्यक्ति को वो पहली भाषा जो उसके कानों में पड़ी या जिस भाषा में उसके खुद के बोल फूटे, वो उसके साथ जन्म से ही जुड़ जाती है। इस भाषा की पहचान हमेशा उससे जुड़ी रहती है। इसलिए हमारा अपनी मातृभाषा के प्रति अति संवेदनशील होना लाजमी है। लेकिन फिर भी हमें यह बात याद रखनी चाहिए कि हम उस देश के नागरिक हैं जिसकी भाषाओं का इतिहास दुनिया की और किसी भी संस्कृति से ज्यादा पुराना है। ऐसे में भाषा के आधार पर एक दूसरे से बैर रखना हमें शोभा नहीं देता। हमें समझना चाहिए कि भारत की ये डाइवर्सिटी ही है जो इसे बाकी दुनिया से अलग बनाती है, और इसीलिए हम गर्व से कह पाते हैं कि सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।